हेलो गाइस, वेल्थ EXPRESS में आपका हार्दिक स्वागत है। गाइस आज एक daily chart के ऊपर एक swing trade आया है, तो मैं सोचा कि आपको वीडियो बना के बता दूं। तो गाइज उससे पहले मैं बता दूं कि मैं Twitter पे पहले ट्वीट कर देता हूं, उसके बाद मैं वीडियो बनाता हूं। तो आप देख सकते हो Twitter पे मैंने पाँच मिनट पहले ट्वीट कर चुका हूं। तो आप प्लीज़ मेरे Twitter को आप डिस्क्रिप्शन में जाके फॉलो करो ताकि आपको इजीली ट्वीट मिलता रहे, मतलब ट्रेड मिलता रहे और आप मतलब अच्छी अपॉर्चुनिटी मिस ना करो। क्योंकि मैं Twitter के बाद डालता हूँ यूट्यूब पे वीडियो, तब तक पाँच दस मिनट हो जाती है। तो प्लीज़ आप फॉलो करो Twitter को, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगा। तो देखो इसमें क्या है, low risk high reward trade है। बाय tatasteel सी एम पी एक हज़ार सेवेंटी एट, एक हज़ार अस्सी चल रहा है। target बारह सौ से तेरह सौ का है वो, और वो daily chart के ऊपर है। इस daily chart के ऊपर मतलब कि ए एस एल कब लगाना है, exit if daily close below एक हज़ार अट्ठावन। तो इसके पीछे का इस रीज़न क्या है बाइंग का, मैं आपको चार्ट के ऊपर बता देता हूँ। यहाँ पे तो मैंने लिख दिया है, लेकिन आपको मैं चार्ट के ऊपर एक्सप्लेन कर देता हूँ कि उसके पीछे का रीज़न क्या है बाइंग करने का। तो आपको मैं बता दूं कि देखो अभी tatasteel का प्राइस चल रहा है, देखो एक हज़ार सतहत्तर चल रहा है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है मैं आपको चार्ट ओपन करके बता देता हूँ। तो देखो उसके पीछे का रीज़न का ये daily chart है, आप देख सकते हो daily chart के ऊपर मैंने बाय किया करा है और सिंपल स्ट्रेटजी मैं फॉलो करता हूँ, आपको भी पता होगा गाइस। ए डी एक्स जब भी ट्वेंटी फाइव के ऊपर होता है और आप देख सकते हो कि ये ग्रीन लाइन और रेड लाइन क्रॉस नहीं हुई अभी तक, यानी ये, ये स्टील अभी भी बाइंग मोड में ही है। और उसके साथ साथ अपने को विलियम सर बता रहा है कि वो पुल बैक में ऑलरेडी आ चुका है। देखो उसकी वैल्यू देखो माइनस अस्सी के नीचे होनी चाहिए, लेकिन देखो माइनस नाइन्टी सिक्स है, यानी बहुत नीचे आ चुका है स्टॉक। तो ये अभी ओवर सोल्ड की टेरिटरी में है, मतलब अप ट्रेंड में ही है, लेकिन वो पुल बैक में लास्ट स्टेज पे है। तो यहाँ से स्टॉक का क्या चांसेस होता है, यहाँ से स्टॉक का चांसेस ये होता है कि यहाँ से स्टॉक अस्सी से नब्बे परसेंट ऊपर जाने के चांसेस है। तो अपने को क्या करना है कि थोड़ा रिस्क लेके इसमें ट्रेड बनाना है, क्योंकि अपने को रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से ही चलना है। कोई भी ट्रेड एक्यूरेट नहीं होता हंड्रेड परसेंट, लेकिन अपने को उसको मैनेज करना पड़ेगा। मैनेज कैसे करेंगे कि आपने कम स्टॉप लॉस लगाएंगे और ज़्यादा प्रॉफिट लेंगे, उसी तरह मैनेज करेंगे। हर ट्रेड में अपने ऐसा करेंगे। आपने अगर मेरे वीडियो देखे होंगे तो हर ट्रेड में ऐसा ही होता है। जैसे मैं संडे को swing trade देता हूँ उसमें भी सेम होता है, डार्क हॉर्स में भी ऐसा होता है। डार्क हॉर्स में दस से पंद्रह परसेंट का होता है स्टॉप लॉस, लेकिन रिवॉर्ड हंड्रेड परसेंट का होता है। तो अपने को रिस्क कम लेना है, ट्रेड ज़्यादा मतलब रिवॉर्ड ज़्यादा लेना है। तो आप देख सकते हो अभी एक हज़ार सतहत्तर चल रहा है और उसका सपोर्ट लाइन कौन सा है, ये वाला जो सपोर्ट लाइन है सुपर ट्रेंड, देखो बाय डिफॉल्ट जो भी है वो मैं फॉलो करता हूँ। तो सुपर ट्रेंड देखो एक हज़ार अट्ठावन का चल रहा है।
तो जब भी ये स्टॉक एक हज़ार अट्ठावन के नीचे डेली क्लोज देगा तो अपने इसमें से एग्जिट करेंगे, अदरवाइज ये अपने ट्रेड में बने रहेंगे। और इसका टाइम ओरिजिन रहेगा वो गाइज तीस दिन का रहेगा। तीस दिन के अंदर कभी भी टारगेट आ सकता है, लेकिन आपको उतना प्रिपेयर रहना पड़ेगा। तो अगर आप इसमें ट्रेड बनाते तो आराम से पंद्रह परसेंट तक की मूवमेंट आपको आराम से मिल सकती है। और रिस्क अपना देखो इधर से तो अराउंड दो परसेंट का ही है, एक हज़ार अट्ठावन, एक हज़ार सेवेंटी एट चल रहा है, यानी ट्वेंटी रुपीज़ का रिस्क है। लेकिन आपको सामने रिवॉर्ड देखोगे तो आराम से डेढ़ सौ रुपीज़ तक के भी रिवॉर्ड मिल सकते हैं। तो रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से ये स्टॉक अच्छा है। अगर आप इसमें ट्रेड लेते हो तो आपको रूल्स जो मैंने बताए वो फॉलो करने पड़ेंगे। इसके नीचे स्टॉक वीक हो जाएगा और स्टॉक नीचे भी आ सकता है, तो आपको स्टॉप लॉस फॉलो करना है। डेली बेसिस मतलब कि एक हज़ार अट्ठावन के नीचे सवा तीन बजे के बाद ट्रेड करता है स्टॉक, तो आप उसमें से एग्जिट कर सकते हो। तो गाइज ये अपना swing trade था daily chart के ऊपर। गाइज अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाना और चैनल को आप सब्सक्राइब करके जाना। और डिस्क्रिप्शन में मैं Twitter की लिंक दे रहा हूँ, तो आप उसको फॉलो करो ताकि आपको हर तरह के ट्रेड मिलते रहे। Thank you very much guys video देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।